नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel fun with Anika and cook with mumma में। आज हम लोग एक बहुत ही सिंपल सी रेसिपी से एक बहुत ही टेस्टी और ब्यूटीफुल cake बनाएँगे। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। तो प्लीज़ पूरी वीडियो देखिएगा। यहाँ मैंने एक बर्तन में एक कप बिल्कुल रूम टेम्परेचर का दूध लिया है। उसमें एक टीस्पून विनेगर डाला है। छोटे चम्मच से लेंगे। एक कप चीनी ले लेंगे। आप चाहे तो पिसी हुई चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने दो बार हाफ़ हाफ़ कप करके ऐड किया है। अब इसे हमें जब तक कि चीनी घुल नहीं जाती है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैंने एक बर्तन ले लिया है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उनको मिक्स कर लूँगी। तो मैंने दो कप मैदा लिया, दो टेबल स्पून बेकिंग पाउडर ले ली। ये देखिए, अब ये मैं दो पाउंड का cake बना रही हूँ। तो यहाँ पे one by four teaspoon baking soda लेंगे, क्योंकि इसकी क्वांटिटी ज़्यादा करने से टेस्ट बिगड़ सकता है। हाफ़ कप मिल्क पाउडर डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स करके तब हम लोग इसे छान लेंगे। आप चाहे तो डायरेक्ट भी एक एक करके छान सकते हैं। तो चलिए फटाफट से छान लेते हैं इसे। थोड़ा थोड़ा करके मैं छान लूँगी। ये स्टेप कंपलसरी है। इससे बहुत ही जालीदार और स्पॉन्जी cake बनता है। तो चलिए फटाफट से छान लेते हैं। ये देखिए, अब हम लोग इसे धीरे धीरे एक डायरेक्शन में मिक्स कर लेंगे। एक ही डायरेक्शन में करेंगे। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे दो से तीन ड्रॉप के करीब वैनिला एसेंस ऐड की है, तो आप भी डाल दें। ये देखिए कितनी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी है इसकी, बिल्कुल ऐसे रिबन सा क्रिएट होना चाहिए। यहाँ मैंने अब हाफ कप रिफाइंड ऑयल डाला है। आप चाहें तो शुरू में जो हमने मिल्क डाला था ना, उसके साथ भी ऐड कर सकते हैं। इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, शिफ्ट कर लेंगे। देखिए बिल्कुल रेडी है। तो मैंने यहाँ दो डिफरेंट साइजेस के बर्तन ले लिए हैं। आप कोई भी बर्तन यूज़ कर सकते हैं। इसे पहले ग्रीस कर लेंगे ऑयल से अच्छे से, और आपको ना बटर पेपर ऐड करने की ज़रूरत है ना मैदा डस्ट करने की। ये ऐसे भी बहुत अच्छा बनेगा। तो चलिए इसमें शिफ्ट कर लेते हैं। मैंने बैटर को हाफ हाफ दोनों बर्तनों में डाल लिया है। हमें अच्छे से टैप कर लेना है ताकि कोई एयर गैप ना रह जाए। यहाँ मैंने दो अलग-अलग बर्तन लिए हैं और दोनों को पाँच मिनट तक मैंने हाई फ्लेम पर गर्म कर लिया था, और दोनों में मैंने एक एक ढक्कन पलट करके डाला है और उसके ऊपर cake टिन को डाल दिया है और ढक करके बिल्कुल लो फ्लेम पर 25 से 30 मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए पकने देते हैं, तब तक हम लोग अपनी क्रीम बीट कर लेते हैं।
यहाँ मैंने एक आइस बैग लिया है, आप चाहें तो आइस क्यूब्स ले लें और उस पर एक बर्तन रख दिया है ताकि ये बिल्कुल चिल्ड बना रहे। अब मैंने दो कप व्हिपिंग क्रीम डाली है। घर पर बहुत कम खर्चे में हम बहुत ही अच्छी केक रेडी कर सकते हैं बिल्कुल इजीली। तो चलिए फटाफट से व्हिप कर लेते हैं। मैंने इसे मीडियम टू लो पावर पर बीट किया है। ये देखिए, बिल्कुल फोमी होने तक हम बीट कर लेंगे इसे अच्छे से। ये देखिए, स्टिफ पिक्स बनने लगे हैं थोड़े थोड़े। इसे हम और थोड़ा सा बीट कर लेंगे। लगभग 10 से 15 मिनट का टाइम लगता है। यहाँ मैंने लगभग तीन से चार चम्मच Icing sugar डाली है, जो मैंने घर पर ही बनाया है, जिसकी शॉर्ट वीडियो मेरी चैनल पे आपको मिल जाएगी। इसे मैंने ऐड कर दिया है और इसे भी हम लोग पाँच मिनट तक बीट कर लेंगे। देखिए, बिल्कुल रेडी है हमारी हमारी क्रीम आइसिंग के लिए। हमारा केक भी बिल्कुल बेक हो चुका है। देखिए, बिल्कुल क्लीन है नाइफ। इसी तरह से दोनों को चेक करके हम लोग ठंडा होने देंगे। तो चलिए आगे की तैयारी शुरू करते हैं। केक बिल्कुल ठंडा हो चुका है। इसे मैंने टीन से बाहर निकाल दिया है। तब तक के लिए मैंने अपनी क्रीम को फ्रिज में रख दिया है। ये देखिए, इसके मैं लेयर्स काट रही हूँ। सबसे पहले ऊपर का जो पोर्शन है, हम इसे थोड़ा सा निकाल लेंगे। अदरवाइज़ ये इतना चिकना होता है कि क्रीम हम अच्छे से अप्लाई नहीं कर पाएँगे। इसे हम जितने चाहे उतने पोर्शन में आप काट सकते हैं। मैं तीन पार्ट्स में काटूँगी इसको। दोनों ही केक्स को हम लोग तीन तीन पार्ट्स में कट कर लेंगे। तो यहाँ मैंने नॉर्मल नाइफ़ ही यूज़ की है। ये देखिए, हमारा स्पॉन्ज कितना अच्छा बना है, कितनी अच्छी जाली उभर करके आई है इसमें। तो फटाफट से कट कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट से सेकंड वाले को भी कर लेते हैं रेडी। अब मैंने लेयर्स कट कर लिए हैं। अब दोनों केक्स को मैं अलग अलग रेडी करूँ, करूँगी। ये जो बड़ा वाला बेस था उसे मैं पहले करूँगी। इसे मैंने केक बोर्ड पर रख दिया है। बड़े वाले को हम नीचे रखेंगे। इसे बहुत ज़रूरी है कि हम पहले सोक करें। ये प्रोसेस आप बिल्कुल स्किप ना करें। मैंने यहाँ लगभग एक कटोरी पानी में चार से पाँच छोटे चम्मच चीनी डाल लिए थे और केक को अच्छे से सोक कर लेंगे। और क्रीम अप्लाई करते हैं आप फटाफट से। और वन बाय वन करके हम अपने लेयर्स को लगाते जाएँगे। पहले केक को सोक करेंगे अच्छे से और फिर हम क्रीम अप्लाई करेंगे। तो वन बाय वन करके सारे लेयर्स को मैं देखिए रेडी कर लेती हूँ। इसी तरह से दोनों केक्स को हम लोग अलग अलग पहले रेडी कर लेंगे।
देखिए, बिल्कुल आप भी इसी तरह से करें। सेकेंड लेयर को मैंने डायरेक्ट cake स्टैंड पर ही कर लिया है, आप चाहे तो बोर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। इसे भी फर्स्ट पहले हम लोग सोक कर रहे हैं, फिर cream apply, then other layer और इसी तरह से हम लोग सेम प्रोसेस से इसको भी रेडी कर लेंगे। तो चलिए फटाफट से रेडी कर लेते हैं। मैंने सेकेंड लेयर लगा दी है, उसे सोक कर दिया और फिर क्रीम लगाई। सेम प्रोसेस से थर्ड लेयर अप्लाई कर दिया है, फिर सोक कर दिया और अब क्रीम लगाएंगे। अच्छे से कवर कर लेते हैं इसे हम। मैं ऊपर से दूसरे कलर का यूज़ करूँगी, इसीलिए हम लोग रफली अभी यूज़ करेंगे। यहाँ मैंने क्रीम्स को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, बचे हुए क्रीम्स को। हाफ को मैंने पिंक कलर का बना लिया है, इसमें थ्री टू फोर ड्रॉप्स मैंने लिक्विड पिंक कलर का ऐड किया है। इसे अच्छे से फेंट लेंगे। फिर मैंने बचे हुए में ब्लू कलर डाली है, लाइट ब्लू। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अब हम पिंक और ब्लू को कंबाइन करके एक शेड देंगे cake को। आप अपने पसंद का कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने हाफ cake को ब्लू कलर से कवर किया है और फिर पिंक कलर डालूंगी। और इसी तरह से पूरे cake को हम लोग थोड़ी पिंक थोड़ी ब्लू क्रीम को ऐड करके एक एक डिफरेंट शेड देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फटाफट से क्रीम को अप्लाई करते हैं। थोड़ी सी पिंक कलर लगाई, फिर थोड़ा ब्लू अप्लाई करेंगे और उसी तरह से हर जगह मैं cake को पूरे अच्छे से कवर कर दूंगी। ये देखिए, आप चाहें तो कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा ब्लू डाला और इसी तरह से हम एक मिक्सचर शेड देने वाले हैं पिंक और ब्लू कॉम्बिनेशन में। दूसरे cake को भी, जो बेस वाला cake है, इसमें भी हम सेम प्रोसेस से पहले पिंक कलर डाल रहे हैं डाल रहे हैं, उसके बाद ब्लू कलर डालेंगे और फिर इसे भी सेम प्रोसेस से रेडी कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से कवर कर लेंगे cake को पूरी तरह से। देखिए, मैंने इसे भी थोड़ा ब्लू थोड़ा पिंक ऐड करते हुए एक अलग सा शेड देने की कोशिश की है और cake को कवर कर लिया है। अब मैं सेकेंड लेयर को इसके ऊपर रख रही हूँ। थोड़ा बहुत आपको दिख रहा होगा क्रीम हटा हुआ है, वो मैं लास्ट में कर दूँगी। तो ये देखिए, इसे हम डबल लेयर में बना रहे हैं। थोड़ा सा साइज़ में डिफरेंस है, आप अगर और थोड़ी छोटी कंटेनर लेते हैं तो आपको डिफरेंस ज़्यादा पता चलेगा। इसमें डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा। यहाँ पर मैंने एक पाइपिंग बैग में जो बची हुई पिंक क्रीम थी उसको एक तरफ डाल लिया। हाफ साइड में हम पिंक क्रीम को डाल रहे हैं और बाकी का बचा पोर्शन जो है उसमें मैं ब्लू कलर डाल रही हूँ। जितनी बची हुई क्रीम है हम इसमें अपनी डाल के ले लेंगे।
ये देखिए, हमने हाफ़ पोर्शन में ब्लू डालना है और हाफ़ में पिंक, जिससे इन दोनों के कंबाइन होने से एक बहुत खूबसूरत शेड आएगा। ये देखिए, मैंने रॉजेट नोज़ल का यूज़ किया है। आप अपने पसंद के कोई भी फ्लावर्स बना सकते हैं, सिंपल सी कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं जैसी आप चाहें। ये देखिए, मैं इसी नोज़ल का यूज़ करके छोटे बड़े अलग अलग फ्लावर्स बना के पूरे cake को कवर करूँगी। देखिए, सेंटर में छोटा सा मैंने फ्लावर बना दिया है। अब मैं नीचे छोटे छोटे फ्लावर्स बना रही हूँ। इसके लिए आपको हल्का सा प्रेस करना है और छोड़ते जाना है। ये देखिए छोटे छोटे फ्लावर्स बन गए हैं। अब सेंटर पे मैं उनसे भी छोटे छोटे थोड़े फ्लावर्स बना रही हूँ। इसके लिए आपको बिल्कुल हल्का सा प्रेस करना है और छोड़ते जाना है बीच बीच में, खींचते जाना है। और देखिए कितना प्यारा सा लग रहा है cake हमारा। सेम वे में मैं बेस में भी छोटे छोटे फ्लावर्स बना दे रही हूँ, जिससे एक फिनिशिंग आ जाएगा। देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना। तो आप अपने पसंद के कोई भी डिज़ाइंस बना सकते हैं इस पर, जिस चाहे उस कलर के आप अपने पसंद के कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसका खूबसूरती बढ़ाने के लिए sugarballs यूज़ कर रही हूँ। ये sugarballs मैंने घर पे बनाए हैं, इसकी वीडियो मैं आगे डालूँगी। ये देखिए, मैंने यहाँ भी कलर्स यूज़ किए थे और sugarballs ब्लू और पिंक कॉम्बिनेशंस के बना लिए। मैंने छोटे बड़े अलग-अलग तरह के बॉल्स बनाए हैं, जिससे मैं पूरे cake को डेकोरेट करूँगी। ये देखिए, बिल्कुल चॉकलेट की तरह लगेंगे ये खाने में। देखिए, सेंटर में मैं बिल्कुल छोटे-छोटे पर्ल साइज़ के ऐड कर रही हूँ। आप अपने पसंद की कोई भी डेकोरेशन कर सकते हैं। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना। और जब आप घर पे बनाएंगे तो लोग आपकी बहुत तारीफ़ करने वाले हैं, तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, अब मैंने एक पर्ल को क्रश करके सेंटर पे थोड़ा सा डाल दिया था, जो मैं नहीं दिखा पाई। तो बिल्कुल थोड़ा सा एक पाउडर जैसा उसको प्रेस करने से वो बन जाता है, तो सेंटर पे मैंने डाला था। अभी आपको फ़ोटो में दिख जाएगी वो। ये देखिए, अभी मैं डाल रही हूँ। देखिए कितना प्यारा सा cake है ना। तो आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें और अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ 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 कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ प्लीज़ शेयर कीजिएगा। Thank you for watching, please keep connected. Thank you so much.